नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी abhayarishta के बारे में कि abhayarishta क्या काम आता है, कितनी मात्रा में लेना चाहिए, इसको लेते समय क्या सावधानियां रखनी चाहिए। abhayarishta एक आयुर्वेदिक medicine है। साथ ही साथ में जैसे कि मान लीजिए कब्ज की बीमारी हो या पेट में गैस बनती है, प्रॉपर रूप से पेट साफ नहीं होता हो, या piles की दिक्कत हो, या फिशर हो, या फिर पेट में आफरा आ रहा हो, इसके अंदर हम abhayarishta को काम में लेते हैं। आजकल हमारी जो जीवन शैली है वो अनियमित होने के कारण या हमारा जो खान पान है वो भी ख़राब होने के कारण, जैसे कि हम बहुत ज़्यादा फास्ट फूड काम में लेते हैं या फिर जैसे हम बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्सरसाइज के नाम पे हमने बिल्कुल बंद कर दिया है, तो इन सब के कारण हमारा जो फूड है उसका प्रॉपर रूप से डाइजेशन नहीं हो पाता है। प्रॉपर रूप से डाइजेशन नहीं हो पाने के कारण वहाँ आम बनता है और आम बनने के कारण वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होगी। इसके साथ ही साथ में पेट में आफरा आना, अजीर्ण होना, ये सब सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। abhayarishta मेनली साथ ही साथ में abhayarishta है, इसमें जो कंटेंट्स की बात करते हैं तो हरितकी, बिडंग, मुनक्का धातकी, गोक्षु, निशोत, जिंजर धातकी, इनके अलावा भी और कंटेंट्स होते हैं। ये कंटेंट्स मिलकर के abhayarishta को बनाते हैं। abhayarishta की बात करते हैं कि हम किस किस में इसको काम में ले सकते हैं, तो जिनकी piles की प्रॉब्लम होती है, जिनको मतलब स्टूल के साथ में खून आ रहा हो या फिर उसके बाद में जलन हो रही हो, दर्द हो रखा हो, कॉन्स्टिपेशन रहता हो, जिनको कब्ज रहती है, भूख मर गई हो जिनकी, या भूख नहीं लगती हो, या पेट में भारीपन रहता हो, या फिर हमारी जो आंतें हैं या इंटेस्टाइन है उसमें गैस बनती हो, या आफरा आ रहा हो, तथा एनल फिशर हो जिसमें बहुत ज़्यादा स्टूल के टाइम पे हार्ड स्टूल आता है। हार्ड स्टूल होने के कारण हमारे वहाँ की जो म्यूकस है वो स्किन में कट लग जाता है, उसके कारण वहाँ से खून आना, जलन होना एक नॉर्मल चीज़ हो गया है। ये सब होता है हार्ड स्टूल की वजह से। अब ये वर्क कैसे करता है, तो abhayarishta है मेनली एक तो लग्जेटिव का काम करता है, एंटी स्पाज्मोडिक का काम करता है, एंटीवायरल, एंटीऑक्सीडेंट है, साथ ही साथ में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होती है और परगेटिव भी रहती है। इसके अलावा ये क्या करती है कि लग्जेटिव के साथ साथ में हमारे जो इंटेस्टाइन के जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होते हैं उनको इंक्रीज करते हैं, साथ में स्टूल को सॉफ्ट बना करते हैं। सॉफ्ट बनाने के कारण क्या होता है कि पेन रिड्यूस होगा ड्यूरिंग डिफिकेशन के टाइम पे, वहाँ पे इन्फ्लामेशन की कंडीशन होगी वो कम होगी। साथ ही साथ में जैसे पेन और एंटीस्पाज्मोडिक, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है कि जब स्टूल हार्ड आता है तो कट लग जाता है, तो वहाँ पे पेन होता है। पेन होने के कारण वहाँ की जो मसल्स हैं उसमें स्पाज्म होता है। तो abhayarishta में प्रॉपर्टी होती है एंटीस्पाज्मोडिक की, जिसके कारण वहाँ की जो मसल्स होती है वो रिलैक्स हो जाती है। डोज की बात करते हैं तो डोजेस में मेनली हम जैसे छोटे बच्चा है तो हम उसको पॉइंट फाइव एम एल देते हैं और आ, मतलब टोडर है तो उसमें वन एम एल, अगर तीन से बारह साल का है तो उसमें ढाई एम एल देते हैं। साथ में आ, अगर 12 से 18 साल का है तो 15 से 20 एम एल, एडल्ट में हम 20 से 30 एम एल तक दे सकते हैं। अब जब भी हम अभयारिष्ट को दें तो एक तो खाना खाने के बाद देना चाहिए, साथ ही साथ में हम जितनी मात्रा में ले रहे हैं उतनी ही मात्रा में हमें बराबर पानी मिला करके लेना चाहिए। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो इससे क्या होता है कि अगर हम इसको ज़्यादा मात्रा में काम में ले लेते हैं तो जैसे इसमें हरितकी है, तीव्रत है, तो ये सब क्या करते हैं, ज़्यादा मात्रा में लेने पर लूज मोशन हो जाएगा, दस्त लग जाएंगे, या फिर पेट में डिस्टर्बेंस हो जाता है, पेट दर्द होने लग जाएगा, पेट में जलन हो जाता है। क्योंकि अभयारिष्ट अरिष्ट में क्या होता है, ये एसिड होता है, तो एसिड होने से ये ज़्यादा स्टोमक में और ज़्यादा एसिड का सिक्रेशन करने लग जाते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करते हैं तो प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में इसको हमें बिना डॉक्टर के कंसल्ट के नहीं देना चाहिए। अभयारिष्ट है, इसमें जो हरितकी होती है वो उसका बहुत अच्छा रिजल्ट होता है क्योंकि ये लक्सेटिव का काम करती है। साथ ही साथ में चाहे हमारे पेट में चाहे कॉन्स्टिपेशन हो या फिर कब्ज की प्रॉब्लम है, इसके अंदर हम अभयारिष्ट लेते हैं। अगर फिर भी पेट साफ नहीं हो रहा तो अभयारिष्ट से आधे घंटे पहले हमें तो एक चम्मच घी या तो दूध के साथ में लेना चाहिए। देन उसके बाद में हमें अभयारिष्ट लेना चाहिए, जिससे क्या होता है जिनको आ, मतलब खाना नहीं पचता हो या भूख नहीं लगती हो, उसमें प्रॉपर रूप से हमारा जो घी होता है वो अग्नि को क्या करता है, बढ़ाता है। तो उसके साथ में हम अभयारिष्ट को देंगे तो ये अग्नि को भी बढ़ाएगा, साथ ही साथ में ये क्या होगा, पेट साफ करेगा, जिससे कॉन्स्टिपेशन दूर होगा। आई होप आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.